दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप android मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप जो है प्ले स्टोर से किसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का ट्राई करते हैं तो आपको एक error शो होता है, app not installed. आपकी जो कोई भी एप्लीकेशन है वो आप इंस्टॉल नहीं कर पाते हैं अपने android मोबाइल में। तो आज की वीडियो आपके लिए ही है। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा इसका प्रॉपर सॉल्यूशन। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि अगर उनको ये प्रॉब्लम आ रही है तो उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। तो चलिए जान लेते हैं, यहाँ पर दो सॉल्यूशंस बताऊंगा, उनको आपको अप्लाई करना होगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए जान लेते हैं पहला सॉल्यूशन क्या है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऐप एंड परमिशंस। आपके मोबाइल में ऐप मैनेजर भी हो सकता है। यहाँ पर वीवो का मोबाइल है तो यहाँ पर app and permission, app and permission पर आना है। तो आप यहाँ पर ऐप मैनेजर देखने को मिल रहा है, ऐप मैनेजर पर आइएगा। देन यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको सभी एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएंगी। आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिल रहा है रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस। आपके मोबाइल में भी आपको रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस देखने को मिलेगा, तो आप रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस पर क्लिक कर दीजिएगा। आप देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। ईज़िली आप जो है प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर पाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि इससे सभी जो एप्लीकेशंस होती है उसकी जो सेटिंग्स होती है वो रीसेट हो जाती हैं। तो आप रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस पर क्लिक ज़रूर कर दीजिएगा। देन उसके बाद सेकंड काम आपको क्या करना है, सेकंड काम करना है आपको आना है अपने प्ले स्टोर के अंदर। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको प्रोफाइल पर क्लिक कर लेना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर प्ले प्रोटेक्ट देखने को मिल रहा है, प्ले प्रोटेक्ट पर आइएगा। प्ले प्रोटेक्ट में आने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा। अब ऊपर की तरफ आपको देखने को मिल रहा है सेटिंग, सेटिंग पर आपको क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको scan app with play protect can scan this device and warn your about harmful apps. तो यहाँ पर जो प्ले प्रोटेक्ट है इसको ऑफ कर देना है आपको यहाँ से, और टर्न ऑफ। जैसे ही आप ऊपर वाले ऑप्शन को बंद करेंगे आप देखेंगे दोनों ऑप्शन यहाँ पर बंद हो चुके हैं। अब आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली बैक जाना है। बैक जाने के बाद किसी भी एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल करने का ट्राई करेंगे तो वो एप्लीकेशन ईज़िली इंस्टॉल हो जाएगी, किसी भी तरह से कोई प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। सो गाइस, बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। देख सकते हैं यहाँ पर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुकी है एप्लीकेशन, तो आपको सही ये, ये सब काम करना होगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस, बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.